हे गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल Comfy Cars में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2021 upcoming Maruti Suzuki Vitara Brezza के बारे में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आने वाली जो ब्रेजा है उसका लुक्स कैसा होने वाला है और उसमें आपको क्या-क्या नए फीचर्स देखने को मिलेंगे। और उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो आइए अब बात करते हैं 2021 की vitara brezza के बारे में। दोस्तों, शुरुआत में जब vitara brezza आई थी तो उसकी सेलिंग्स काफ़ी अच्छी चल रही थी और लोगों को काफ़ी ज़्यादा ये कार पसंद थी, क्योंकि इसका लुक्स भी बहुत ही बढ़िया था और ये सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी में फीचर्स भी अच्छे खासे प्रोवाइड करवाती थी। लेकिन अभी के मामले में ये कार थोड़ी फीचर्स के मामले में पीछे हो जाती है और लुक्स में भी पीछे हो जाती है, क्योंकि अभी सब फोर मीटर एसयूवी में आपको तगड़े तगड़े लुक देखने को मिल जाते हैं। लेकिन अब मारुति पूरी तरीके से प्लान कर रही है कि जो आने वाली vitara brezza है उसमें आपको एकदम स्पोर्टी और मस्कुलर लुक देखने को मिलेगा और उसमें आपको फीचर्स भी और दूसरी कार के मुकाबले काफ़ी तगड़े देखने को मिलने वाले हैं। दोस्तों, अगर बात करें इस कार के लुक्स की तो डेफिनेटली इसके लुक्स में इंप्रूवमेंट किए जाएंगे। इसका जो डिज़ाइन लैंग्वेज है उसको पूरी तरीके से चेंज कर दिया जाएगा, मतलब जो पुराना लुक है अब वो आपको नए मॉडल में देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों, अगर बात करें इसके बम्पर की तो बम्पर में आपको शार्प और स्पोर्टी डिज़ाइन देखने को मिलेगा ताकि इस कार को थोड़ा एरोडायनेमिकली लुक मिल पाए। अगर बात करें दोस्तों हेडलैम्प्स की तो सामने आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प देखने को मिल सकते हैं या फिर इसमें आपको ऑल एलईडी हेडलाइट्स अवेलेबल होंगी और नीचे आपको फॉग लैंप अवेलेबल होने वाला है। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में बताया कि इस कार में आपको एकदम लेटेस्ट फीचर देखने को मिलेंगे, तो सामने दोस्तों आपको पार्किंग सेंसर भी अवेलेबल होगा। हालांकि सामने आपको कैमरा अवेलेबल नहीं होगा, लेकिन आपको पार्किंग सेंसर अवेलेबल होने वाला है। अगर बात करें पीछे के लुक की तो पीछे आपको एलईडी टेल लाइट अवेलेबल होगी और जो टर्न इंडिकेटर होंगे वो भी आपको एलईडी में अवेलेबल होने वाले हैं। दोस्तों, इसमें आपको पार्किंग सेंसर पीछे भी अवेलेबल होगा और इसमें आपको पीछे कैमरा अवेलेबल होने वाला है। और इस कैमरा में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें आपको 360 डिग्री कैमरा अवेलेबल होता है, तो अगर आप कहीं कॉम्प्लिकेटेड एरिया में फंस गए हो तो आप 360 डिग्री का यूज़ करते हुए अपनी कार को आराम से वहां से निकाल सकते हो। दोस्तों, अगर बात करें इसके टायर की तो इसमें आपको 17 और 18 इंचेस के एलॉय व्हील्स मिलने वाले हैं। अगर बात करें रूफ की तो इसमें आपको रूफ ग्रिल देखने को मिलेगी और इसमें आपको पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलने वाला है। हालांकि एक चीज़ अच्छी है दोस्तों, इसमें जो बॉडी का कलर रहेगा और जो रूफ का कलर रहेगा वो एकदम चेंज होने वाला है, तो मतलब आपको डुअल टोन में कलर देखने को मिलने वाला है, जिससे जो कार वो कुछ ज़्यादा ही अट्रैक्टिव लगती है। दोस्तों, अगर बात करें इसके इंटीरियर की तो इसमें आपको कीलेस एंट्री देखने को मिलती है। अंदर आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल जाता है। अगर बात करें इसके गियर ट्रांसमिशन की तो इसमें आपको 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन अवेलेबल होने वाला है। दोस्तों, डैशबोर्ड की बात करें तो इसमें आपको अच्छा खासा फिट एंड फिनिशिंग देखने को मिलने वाला है। इसमें आपको 11 इंच का एलईडी इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा, जिसमें आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो जैसी कनेक्टिविटी देखने को मिलने वाली है। और एक अच्छी बात यह है कि इसमें आपको एम्बिएंट लाइट भी अवेलेबल होगी। हालांकि इसमें आपको ढेर सारे कलर्स तो नहीं मिलेंगे, लेकिन आपको कुछ कलर्स देखने को मिल जाएंगे। दोस्तों, बात करें इसके और कुछ फीचर्स की तो इसमें आपको क्रूज कंट्रोल, ट्रैक्शन कंट्रोल जैसे फीचर देखने को मिलने वाला है। अब बात करें इसके इंस्ट्रूमेंट कंसोल की तो इसमें आपको ऑल डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिलने वाला है। और सबसे अच्छी बात यह है कि जो बेस मॉडल रहेगा उसमें भी आपको ऑल डिजिटल कंसोल देखने को मिलेगा। तो ये अच्छी बात है, बेस मॉडल में भी आपको डिजिटल मीटर मिलेगा और आपको टॉप मॉडल में भी डिजिटल कंसोल अवेलेबल होने वाला है। दोस्तों बात करें इसके ग्लव बॉक्स की, तो ग्लव बॉक्स में आपको अच्छा खासा स्पेस देखने को मिलेगा। अगर बात करें इसके सेंटर रो की, तो इसमें आपको अच्छा लेग रूम और अंडर थाई सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अगर बात करें सीट कंफर्ट की या फिर सस्पेंशन की, तो इसके सस्पेंशन में अब अच्छा इंप्रूवमेंट किया जाएगा। अगर सीट कंफर्ट की बात करें तो पीछे तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं। इसमें आपको कूल मैक्स की वेंटिलेटेड सीट्स अवेलेबल होने वाली है। तो अगर आप गर्मी में भी कार में घूमते हो तो आपको ठंडा ठंडा एहसास मिलेगा। दोस्तों अगर बात करें इन सीट्स के एडजस्टमेंट की, तो इनको आपको मैनुअली एडजस्ट नहीं करना पड़ेगा। इसमें आपको इलेक्ट्रिक एडजस्टेबल देखने को मिलेगा, तो आप बटन दबाओगे तो अपने आप सीट एडजस्ट होगी और रिक्लाइन होगी। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर आपको इस कार में देखने को मिलने वाला है। दोस्तों अगर बात करें सेफ्टी की, तो इस बार सुजुकी सेफ्टी के बारे में ज़्यादा सोच रहा है। आपको इसमें चार एयरबैग्स मिलेंगे, सामने आपको दो मिलेंगे और आपको डोर्स के ऊपर कर्टन में दो एयरबैग्स अवेलेबल होने वाले हैं। तो एक तरीके से आपके लिए एक सेफेस्ट कार होने वाली है। इसमें आपको ABS, EBD और इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी भी आपको देखने को मिलने वाली है। दोस्तों अगर बात करें इसके बेस्ट पार्ट की, जो कि है इसका इंजन, इसमें आपको 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज्ड पेट्रोल इंजन देखने को मिलने वाला है। हालांकि डीजल इंजन को सुजुकी ने धीरे धीरे बंद कर दिया है, लेकिन इसमें आपको सिर्फ पेट्रोल मिलने वाला है, जिसमें आपको 140 PS की पावर और 180 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलने वाला है। तो ये तो था इसका इंजन। लेकिन दोस्तों अगर बात करें इसके सबसे तगड़े फीचर की, जो कि है इसके असिस्ट सेंसर्स। जैसे कि दोस्तों अगर आप कहीं हाईवे पर कार को राइड कर रहे हो और सामने वाली कार ने एकदम से ब्रेक को अप्लाई कर दिया है, तो आपकी कार उसको असिस्ट कर लेगी सेंसर्स के द्वारा और ये अपने आप आपकी कार की स्पीड लिमिट धीरे कर देगी या फिर इमरजेंसी ब्रेक अप्लाई कर देगी। तो ऐसे सेफ्टी फीचर आपको इस कार में अवेलेबल होने वाले। यही फीचर आपको रिवर्स में भी अवेलेबल होता है। अगर कोई पीछे से कार आ रही है और अगर आप रिवर्स कर रहे हो तो इसके जो सेंसर्स हैं वो इस कार को असिस्ट कर लेंगे पीछे वाली कार को, और ये अपने आप अपने ब्रेक को अप्लाई कर देगी। तो ये फीचर आपको इस कार में देखने को मिलने वाला है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही तगड़ा फीचर है। अब दोस्तों बात करें इस कार के Launch date की या फिर कीमत की, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट। तो इसकी जो शुरुआती कीमत है वो है एट लाख रुपीज़। ये एक्सपेक्टेड प्राइस है, ये थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है और ये कम भी हो सकता है। लेकिन अब अगर बात करें कि ये कार कब लॉन्च होने वाली, तो दोस्तों आपको ये फेस्टिव सीजन में देखने को मिलने वाली है, या फिर आपको दिवाली के आसपास देखने को मिल जाएगी, या फिर ये आपको नवंबर या दिसंबर में इंडियन मार्केट में कंफर्म देखने को मिलने वाली है। तो यही थी कुछ इन्फॉर्मेशन 2021 की मारुति Suzuki Vitara Brezza के बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो, और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.